नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, 1 मई 2024 को देवगुरु बृहस्पति धन की राशि, या ये कहा जाए कि धन त्रिकोण की राशि वृष में गोचर शुरू करेंगे। उसके बाद 15 मई 2025 तक देवगुरु बृहस्पति का गोचर शुक्र की राशि, कालपुरुष कुंडली के अनुसार धन की राशि या अर्थ त्रिकोण की राशि वृष में होगा। दोस्तों, यदि हम कालपुरुष कुंडली के हिसाब से अगर हम बात करते हैं तो वृष राशि का स्थान ये है, धन स्थान ये है, अर्थात देवगुरु बृहस्पति इस स्थान से इस स्थान में आकर पूरे एक साल के लिए यहाँ पर गोचर करेंगे। लेकिन आपकी जन्म कुंडली के अंदर दो नंबर राशि किसी भी भाव में हो और वहाँ पर देवगुरु बृहस्पति का गोचर हो, तो आज हम उसके अकॉर्डिंग बात करेंगे कि यदि आपकी जन्म कुंडली के अंदर दो नंबर यहाँ है या यहाँ है या यहाँ है, कहीं भी है, तो देवगुरु बृहस्पति के आपको पूरे एक साल क्या शुभ परिणाम प्राप्त होंगे, क्योंकि इस बार देवगुरु बृहस्पति का गोचर 12 साल बाद फिर से इस राशि में, धन की इस राशि में आ रहा है। अर्थ त्रिकोण की इस राशि में देवगुरु का 12 साल बाद गोचर हो रहा है। ये गोचर आर्थिक गतिविधियों के लिहाज से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। दोस्तों, विशेषकर ये उन लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है जो लोग धन के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, जो लोग वित्तीय संस्थानों से जुड़े हुए हैं। ये उन लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण वर्ष रहने वाला है। देवगुरु के इस गोचर पर लगभग सभी ज्योतिष विद्वानों की दृष्टि बनी हुई है। तो दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं कि यदि आपका लग्न वृष है, सबसे पहले हम वृष लग्न से ही शुरू कर लेते हैं, मेष लग्न को बाद में देखते हैं। यदि आपकी कुंडली के लग्न में दो नंबर लिखा हुआ है और यहाँ से यहाँ बृहस्पति एक साल के लिए आने जा रहे हैं, तो दोस्तों क्या महत्वपूर्ण परिवर्तन आपको देखने को मिलने वाले हैं।
सबसे पहले तो दोस्तों एक बात को अच्छी तरह से ये समझने की जरूरत है कि देवगुरु बृहस्पति चाहे किसी भी राशि पर दृष्टि डालें, देवगुरु का काम होता है बढ़ाना, किसी चीज को अच्छा करना, विस्तृत करना, शानदार रिजल्ट देना। अब ये एक अलग बात होती है कि देवगुरु की बृहस् देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जहां पर जा रही है वहां पर किसी अन्य पाप प्रभाव पाप ग्रह का प्रभाव तो नहीं है, या किसी ऐसे मारक या अकारक ग्रह की दृष्टि तो नहीं है जिसकी वजह से देवगुरु बृहस्पति का पूरा प्रभाव आपको देखने को न मिल पाए। तो ये सब स्थितियां आप अपनी कुंडली पर चेक कर सकते हैं। लेकिन ओवरऑल जो देवगुरु बृहस्पति की दृष्टियां होती हैं वो अमृत प्रदान करने वाली होती हैं। हम यहां पर जानेंगे कि देवगुरु बृहस्पति यहां क्या-क्या करने वाले हैं और क्या-क्या शुभ परिणाम हमारे सामने आने की संभावना बनती दिखाई देगी। दोस्तों, लग्न में देवगुरु बृहस्पति का होना, वृष लग्न हो, वृष लग्न में देवगुरु बृहस्पति का होना, सबसे पहले तो यहाँ ये समझने की बात है, देवगुरु बृहस्पति इस लग्न के अनुसार दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ अर्थात अष्टमेश होते हैं। अष्टम और एकादश के स्वामी होकर बृहस्पति लग्न में होंगे। तो ये वृष लग्न वालों के लिए आर्थिक तौर पर तो हम कहा कह सकते हैं कि ये एक उन्नति देने वाला साल होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अष्टम भाव के स्वामी का कुंडली के लग्न में होना यहां पर निश्चित तौर पर एक रहस्य पैदा करता है, एक क्वेश्चन मार्क पैदा करता है। स्वास्थ्य को लेकर के वृष लग्न वाले जातकों को निश्चित तौर पर सचेत रहने की आवश्यकता पूरे साल होगी। यदि किसी भी प्रकार से ये वृष लग्न वाले लोग डायबिटीज से, थायराइड से या किसी भी तकलीफ से जूझ रहे हैं तो इन लोगों को अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आवश्यकता होगी, क्योंकि अष्टमेश का गोचर लग्न में होगा। ये तो हुई कुंडली के अकॉर्डिंग बात। अब हम बात करते हैं कि धन कारक बृहस्पति का लग्न में होना। दोस्तों, जब बृहस्पति लग्न में होंगे तो यहां से पंचम स्थान पर दृष्टि डालेंगे, सप्तम स्थान पर दृष्टि डालेंगे और नवम स्थान पर दृष्टि डालेंगे। यहां पर देवगुरु बृहस्पति की वृष लग्न में तो यहां पर कन्या राशि आती है, यहां पर वृश्चिक राशि आती है और यहां पर मकर राशि आती है।
यहाँ देवगुरु बृहस्पति बैठेंगे तो वृष लग्न वाले जातकों की शिक्षा को बढ़ाने का काम करेंगे। वृष लग्न वालों के प्रेम संबंधों में यदि किसी भी प्रकार की कोई परेशानी या रुकावट चली आ रही है या उनका पैसा कहीं भी फंसता है तो उस पैसे को आसानी से निकालने का काम देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर दृष्टि डालकर करेंगे। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि से यहाँ पर आप इस भाव पर देवगुरु की दृष्टि से संतान के साथ आपके संबंधों में सुधार होना निश्चित है। हालाँकि हालाँकि यहाँ पर केतु विराजमान होंगे। कन्या राशि में यहाँ केतु विराजमान है, लेकिन इसके बावजूद देवगुरु बृहस्पति का इस भाव पर दृष्टि डालना यह स्पष्ट बताता है कि वृष लग्न वाले जातकों का संबंध अपनी संतान के साथ सुधरने की तरफ जाएगा। वृष लग्न वाले जातकों के सप्तम भाव पर वृश्चिक राशि पर यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की पड़ेगी दृष्टि, तो किसी भी प्रकार का कोई डिस्प्यूट अपनी दाम्पत्य जीवन में चल रहा था, या यहाँ आठ नंबर लिखा होगा वृष लग्न वाले जातकों के यहाँ पर आठ नंबर होगा, तो निश्चित तौर से शनि और राहु की दृष्टि इस भाव पर आ रही है काफी समय से। तो वृष लग्न वाले जातकों को अपने कारोबार में, दाम्पत्य जीवन में नकारात्मकता का सामना करना पड़ रहा होगा, या अपने पार्टनर्स के साथ भी, या अपने रोजमर्रा जो जीवन में उनके साथ रहते हैं लोग, उनके साथ भी नकारात्मकता देखने को मिल रही होगी। तो ये बृहस्पति के आशीर्वाद से यहाँ की नकारात्मकता दूर होगी और शनि और राहु के खराब प्रभावों में कमी आएगी। इस भाव से शुभ परिणाम मिलने की उम्मीद आप कर सकते हैं। वृष लग्न वाले जातकों को दाम्पत्य जीवन में और अपने कारोबार में निश्चित तौर से सुधार देखने को मिलेगा। अब देवगुरु बृहस्पति जब यहाँ होंगे तो नवम भाव में मकर राशि होगी। लग्न में दो नंबर होगा तो नवम भाव में मकर राशि होगी। अब दोस्तों यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि, हालाँकि ये कहा जा सकता है कि ये बृहस्पति की नीच राशि है, लेकिन ऐसा नहीं है। देवगुरु बृहस्पति जब भी भाग्य भाव पर दृष्टि डालते हैं तो भाग्योन्नति, भाग्य वृद्धि करने का काम निश्चित तौर से करते हैं। देवगुरु बृहस्पति की कृपा और आशीर्वाद से इस लग्न वाले जातकों को, वृष लग्न वाले जातकों को उनके भाग्य का सहयोग प्रॉपर तरीके से मिलता दिखाई देगा। देवगुरु की दृष्टि, या ये कहा जाए कि अमृत वर्षा के माध्यम से इनके पिता के स्वास्थ्य में, पिता के आ, काम में और पिता के साथ संबंधों में भी मधुरता आती दिखाई देगी। अब दोस्तों यदि मेष लग्न है और दो नंबर यहाँ लिखा हुआ है। तो यहाँ पर धन स्थान में कालपुरुष कुंडली के अनुसार ये भाव धन का भाव है। इस भाव में देवगुरु बृहस्पति के धन कारक ग्रह का होना अपने आप में एक बहुत बेहतरीन रिजल्ट प्रदान करने वाला होता है। जब देवगुरु बृहस्पति यहाँ दो नंबर राशि में होंगे तो यहाँ पर छह नंबर राशि होगी, यहाँ आठ नंबर राशि होगी और यहाँ दस नंबर राशि होगी। देवगुरु बृहस्पति का इस भाव पर दृष्टि डालना, यहाँ केतु पहले से विराजमान होंगे। दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति का शत्रु भाव पर दृष्टि डालना निश्चित तौर से आपको ये संकेत देता है कि आपको अपने शत्रुओं और अपने रोगों के प्रति सावधान रहना होगा। आपको जरा भी लापरवाही नहीं दिखानी होगी, अन्यथा आपको नुकसान भुगतना पड़ सकता है। लेकिन नौकरी में जो भी आपकी परेशानियाँ चल रही हैं या आप अपनी ड्यूटीज़ को ठीक से अंजाम नहीं दे पा रहे हैं, तो देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि की कृपा के माध्यम से आप अपनी नौकरी में भी काफी शांत महसूस करेंगे और सहज महसूस करेंगे। यहाँ दो नंबर में देवगुरु बृहस्पति होंगे तो अष्टम भाव पर दृष्टि होगी। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि और देवगुरु की कृपा से आपका यदि कोई पैतृक संपत्ति को लेकर विवाद चल रहा है तो उस विवाद के सुलझने के भी आसार बनेंगे। लेकिन यदि आपको किसी प्रकार की कोई गुप्त समस्या है या कोई भी ऐसी बात है, कोई ऐसी गुप्त बात है, तो उस बात के लिए या उस तकलीफ के लिए सजग रहें, वो तकलीफ या वो परेशानी बढ़ सकती है। लेकिन देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि के माध्यम से आपको इस भाव से भी एक इस वर्ष के अंदर अंदर आपको अच्छा पैसा प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा। यदि आपका कोई कहीं पर किसी जगह पर आपका पैतृक संपत्ति में हिस्सा बनता है तो, या आप जमीन से नीचे का कोई कारोबार करते हैं, या किसी भी प्रकार की आप साधनाओं में हैं, या किसी भी प्रकार की आप गूढ़ विद्याओं में हैं, तो आपको देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि की कृपा प्राप्त होगी और निश्चित तौर से आप उस अपनी विद्या में, गूढ़ विद्या में सफलता की तरफ जाएँगे।
अब दोस्तों देवगुरु बृहस्पति यदि यहाँ बैठे हैं दो नंबर में, तो यहाँ से दृष्टि आपके धन स्थान पर डालेंगे। देवगुरु बृहस्पति की धन स्थान पर दृष्टि स्पष्ट संकेत देती है कि आपकी कार्यशैली में और कार्यक्षेत्र में निश्चित तौर से आपको सुधार देखने को मिलेगा। आपको जो अब तक आपको मेहनत का रिजल्ट मिल रहा था उससे बढ़ता हुआ रिजल्ट आपको मिलता दिखाई देगा, क्योंकि यदि यहाँ पर दो नंबर लिखा हुआ है और बृहस्पति यहाँ पर बैठे हुए हैं और यहाँ दस नंबर लिखा है, तो इसका सीधा सा मतलब यह है कि बृहस्पति नवम भाव के स्वामी होकर के दशम में बैठेंगे। दशम में होंगे तो यहाँ के रिजल्ट आपको शानदार देखने को मिलेंगे। यहाँ का स्वामी यहाँ बैठा हुआ है, जब यहाँ बैठा है और यहाँ दृष्टि डालेगा तो इस भाव के शुभ परिणामों को चार चाँद देवगुरु बृहस्पति लगाएँगे। निश्चित तौर से ऐसे जातक को अपने पिता का पूरा सहयोग भी देखने को मिल सकता है। अपने कार्य क्षेत्र के माध्यम से भी अच्छी सफलताएँ ऐसे जातक को देखने को मिल सकती हैं। बात करते हैं दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति यदि इस भाव में दो नंबर राशि हो और इस भाव में देवगुरु बृहस्पति का गोचर अगर आपकी कुंडली में हो रहा है, ये काम त्रिकोण का भाव है। अब यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति दो नंबर राशि में यानी धन की राशि में यहाँ पर होंगे तो निश्चित तौर से आपको अपने इन, इन लोगों को, जिन लोगों का मीन लग्न होगा, क्योंकि यहाँ पर बारह नंबर होगा तो यहाँ एक और यहाँ दो, मीन लग्न वाले जातकों को देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर के कारण निश्चित तौर से अपने पड़ोसियों के साथ, अपने भाई बहनों के साथ कुछ असहजता महसूस हो सकती है, कुछ वैचारिक मतभेद छोटा मोटा हो सकता है। लेकिन देवगुरु बृहस्पति का यहाँ पर गोचर होना, देवगुरु बृहस्पति का यहाँ, यहाँ और यहाँ दृष्टि डालना अपने आप में महत्वपूर्ण, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति इस कुंडली में लग्नेश भी हैं। यहाँ लग्नेश का इस भाव में गोचर करना, यहाँ से इन भावों पर दृष्टि डालना इस लग्न वाले जातकों के लिए बहुत शुभ संकेत है। इन लोगों को कारोबार में शानदार रिजल्ट देखने को मिलेंगे। कारोबार के माध्यम से इनकी गुडविल बढ़ती हुई नजर आएगी। कारोबार के माध्यम से इनको अच्छे मौके आगे मिलते हुए दिखाई देंगे। कारोबार में यदि पार्टनर के साथ किसी तरह का विवाद है, दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की कोई परेशानी है, वो सभी परेशानियाँ इस भाव की दूर होती हुई दिखाई देंगी।
यहाँ बृहस्पति होंगे और यहाँ दृष्टि डालेंगे तो भाग्य उन्नति बढ़ करेंगे, भाग्य को बढ़ाने का काम करेंगे, भाग्य में आ रहे अवरोधों को दूर करने का काम करेंगे। जो अब तक भाग्य का स्लो सहयोग मिल रहा था या नहीं मिल पा रहा था, वो आने वाले एक साल में मीन लग्न वाले जातकों को देखने को मिलेगा। अब दोस्तों, यहाँ बृहस्पति होंगे तो लाभ स्थान पर या दैनिक नियमित आमदनी के भाव पर दृष्टि डालते हैं। अगर मीन लग्न वाले जातकों की कुंडली में इस भाव का स्वामी अपने भाव से छठा, आठवां या बारहवां नहीं बैठा हुआ है, इस भाव का स्वामी छठा, आठवां या बारहवां नहीं बैठा हुआ है, तो आपके लिए यह समय बहुत बेहतरीन आने वाला है एक साल का। देवगुरु बृहस्पति की नवम दृष्टि धन को बढ़ाने का काम करेगी, आपकी नियमित आय को बढ़ाने का काम निश्चित तौर से करेगी। और अगर यहाँ का स्वामी अपने भाव से छठा, आठवां या बारहवां भी बैठा हुआ है, तो भी देवगुरु बृहस्पति की कृपा दृष्टि के माध्यम से आपको वर्तमान आर्थिक लाभ से अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। बात करते हैं दोस्तों कुंभ लग्न वाले जातकों की। कुंभ लग्न यदि यहाँ पर 11 नंबर होगा तो 11, 12, 1, 2 बृहस्पति इस भाव में दो नंबर राशि में होंगे। अब दोस्तों बृहस्पति इस भाव में हैं तो इस भाव के और इस भाव के स्वामी होकर हैं। ग्यारह का ग्यारह नंबर यदि यहाँ है तो यहाँ बारह देवगुरु बृहस्पति की राशि, यहाँ नौ देवगुरु बृहस्पति की राशि। तो लाभ स्थान के स्वामी और धन स्थान के स्वामी होकर के प्रॉपर्टी के चौथे भाव में यहाँ देवगुरु बृहस्पति होंगे। धन की राशि में और कुंडली के चौथे भाव में देवगुरु बृहस्पति का होना निश्चित तौर से ये कुंभ लग्न वाले जातकों के लिए एक शुभ संकेत लेकर आता है। इनके कार्य क्षेत्र के विस्तृत होने का, यहाँ बृहस्पति यहाँ दृष्टि डालेंगे तो कार्य क्षेत्र को विस्तृत करने का काम करेंगे, कार्य क्षेत्र को बढ़ाने का काम करेंगे। आपको कार्य क्षेत्र में उन्नति या जिसे कहा जाए कि तरक्की दिलाने का काम यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति करते दिखाई देंगे। थोड़ा बहुत यहाँ पर माता की स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी सी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, या ये कहा जाए कि देवगुरु बृहस्पति के इस स्थान पर होने के कारण आपके वाहन या प्रॉपर्टी का काम कुछ समय के लिए लंबित हो सकता है। अन्यथा यहाँ पर बैठेंगे देवगुरु बृहस्पति तो इन तीनों भावों से शानदार रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं।
यहाँ देवगुरु बृहस्पति होंगे, आपको विदेशी संबंधों का फ़ायदा निश्चित तौर से मिलता दिखाई देगा। आप यहाँ देवगुरु बृहस्पति होंगे तो आप निश्चित तौर से किसी तीर्थ स्थल की या किसी आश्रम की एक आर्थिक तौर पर भी मदद कर सकते हैं। और ऐसी संभावनाएँ बनेंगी कि ये आप इस स्थान पर किसी न किसी प्रकार का शुभ निवेश करें। यह देवगुरु बृहस्पति आपके अष्टम भाव पर दृष्टि डालते हैं, अर्थात आपकी पैतृक संपत्ति के प्राप्त होने में सुगमता आएगी। आपको किसी भी प्रकार की यदि कोई गुप्त परेशानी है या कोई ऐसी ऐसी समस्या है जिसे आप अभी तक नहीं कह पा रहे थे तो वो यहाँ से खुलकर सामने आने के संकेत मिलते दिखाई देंगे। ओवरऑल कुंभ लग्न वाले जातकों के लिए धन और लाभ ला, धन स्थान और लाभ स्थान के स्वामी का चौथे भाव में गोचर करना इस लग्न के लिए शुभ संकेत होगा। आर्थिक गतिविधियाँ इस वर्ष कुंभ लग्न वाले जातकों के लिए शानदार रहने वाली हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि यदि दो नंबर आपका यहाँ लिखा हुआ है, अर्थात दस नंबर की ये कुंडली है, मकर लग्न की ये कुंडली है, दस, ग्यारह, बारह, एक, दो, तो अपने पंचम स्थान में देवगुरु बृहस्पति, जिसे कहा जाता है ये धर्म त्रिकोण होते हैं। यह देवगुरु बृहस्पति का वर्चस्व बोलता है। दोस्तों यहाँ देवगुरु बृहस्पति होंगे कन्या, इसमें वृष राशि में, और यहाँ बृहस्पति होने पर आपको थोड़ा सा सचेत रहना होगा अपनी शिक्षा को लेकर, थोड़ा सा सचेत रहना होगा संतान के साथ संबंधों को लेकर, या थोड़ा सा सचेत रहना होगा आपको यदि आप किसी भी प्रकार से शेयर मार्केट आदि का काम करते हैं, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति का कुछ साइड इफेक्ट उस भाव पर देखने को अवश्य मिलता है जिस भाव में देवगुरु बृहस्पति विराजमान होते हैं। यहाँ पर बैठेंगे तो पंचम दृष्टि से इस स्थान को, सप्तम से इस स्थान को और नवम से इस स्थान को देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ बैठे देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भाग्य को बढ़ाने वाली, आपके आध्यात्मिक विचारों को उन्नति प्रदान करने वाली होगी, आपके मान सम्मान को बढ़ाने वाली होगी, आध्यात्मिकता के माध्यम से आपके मान सम्मान को बढ़ाने वाली होगी। इष्ट के घर में देवगुरु बृहस्पति का गोचर, यहाँ पर देवगुरु का होना, धन स्थान, धन की राशि में होना, तो सीधा सा मतलब यह है कि इस भाव के किसी कारक तत्व के कारण भी आपको अच्छा खासा धन लाभ या देवगुरु बृहस्पति करवा सकते हैं।
इसके अलावा देवगुरु बृहस्पति जब यहाँ बैठते हैं तो लाभ स्थान पर दृष्टि डालते हैं, आपके लाभ में सुगमता आएगी, निश्चित तौर से लाभ में सुगमता आएगी। आपका जो लाभ अब तक रुक रुक कर हो रहा था या बाधित हो रहा था, वो लाभ आपका सुचारू होने की तरफ जाएगा डेफिनेटली। और बड़े भाई बहनों के साथ या आपके संबंध मित्रों के साथ अच्छे होने की तरफ जाएंगे यदि किसी भी प्रकार का डिस्प्यूट चल रहा था। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि लग्न पर पड़ने से निश्चित तौर से आपकी अपने व्यक्तित्व में, आपकी अपनी पर्सनैलिटी में सुधार के संकेत मिलते दिखाई देते हैं। तो ये मकर लग्न के लिए भी एक अच्छा गोचर कहा जाएगा। बात करते हैं धनु लग्न वालों के लिए। देवगुरु बृहस्पति का धनु लग्न नौ नंबर के हिसाब से यदि हम बात करें तो नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक, दो देवगुरु बृहस्पति इस भाव में गोचर करेंगे। तो दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति का कुंडली के छठे भाव में गोचर करना इस लग्न वाले जातकों के लिए प्रत्येक काम में कुछ विलंब लाने वाला हो सकता है। शत्रु आपके सामने नहीं आएंगे, बीमारियां भी आपको आ, कम परेशान करेंगी या दबी रहेंगी। नौकरी में आप थोड़े ओवर कॉन्फिडेंट हो सकते हैं, सचेत रहें। यहां पर देवगुरु बृहस्पति होंगे तो आपकी यहां से दृष्टि पड़ेगी धन आपके कर्म स्थान पर। ये कर्म स्थान है, आपके कर्म स्थान को अच्छा रास्ता, अच्छा मार्ग, अच्छा अच्छी कार्यशैली प्रदान करने की कृपा यहां पर आपको प्राप्त होती दिखाई देगी। आपके दशम भाव से संबंधित कारकत्वों में आपकी बढ़ोतरी होती हुई दिखाई देगी। देवगुरु बृहस्पति यहां होंगे छठे भाव में तो बारहवें भाव पर दृष्टि डालेंगे। दोस्तों, यहां देवगुरु बृहस्पति के होने के कारण आपके बारहवें भाव से संबंधित आपकी विदेश यात्रा भी संभव हो सकती है। साथ ही आपके अस्पताल से रिलेटेड कोई खर्चा भी अचानक से हो सकता है। यहां एक बात का ध्यान रखने की आवश्यकता होगी कि यदि किसी भी प्रकार से इस भाव में कोई ऐसा ग्रह है जिस ग्रह के गोचर के चलते या जिस जिस ग्रह के माध्यम से आप जरा भी अमर्यादित आचरण में हैं, तो देवगुरु बृहस्पति का लग्नेश का यहां पर होना, लग्नेश इस चीज को उजागर कर देगा।
ये ध्यान रखने वाली बात है, देवगुरु बृहस्पति छठे भाव में गोचर कर रहे हैं। चाहे देवगुरु बृहस्पति किसी भी भाव में गोचर कर रहे हों, अपनी मर्यादा को कभी नहीं भूलते और देवगुरु बृहस्पति छठे, आठवें, बारहवें भाव में थोड़ा सा उनकी ऊर्जा में कमी आती है, क्योंकि इन भावों की को एडजस्ट करने में देवगुरु बृहस्पति की बहुत ऊर्जा खराब होती है। इसलिए क्योंकि ये तीनों भाव खराब भाव कहे गए हैं, यहाँ देवगुरु बृहस्पति यहाँ दृष्टि डालेंगे तो धन आपके धन के संबंधित मामलों में इजाफा करेंगे, धन संचय में आपको वृद्धि होती दिखाई देगी। लेकिन जैसा कहा जाता है कि देवगुरु बहुत अच्छा रिजल्ट देने की तरफ जाएँगे, तो हम धनु लग्न वाले जातकों के लिए ऐसा नहीं कह सकते, क्योंकि लग्नेश का छठे भाव में होना, छठे भाव में होने पर इनके रिजल्ट्स में विलंब देखने को निश्चित तौर से मिल सकता है। स्लो रिजल्ट मिलने की दिक्कत यहाँ पर यदि देवगुरु बृहस्पति होंगे तो धनु लग्न वाले जातकों को आएगी। और धन संबंधी जो धनु लग्न वाले जातकों की धन संबंधी जो उनकी इच्छाएँ होंगी वो समय पर पूरी न होने से थोड़ा सा मन में परेशानी का भाव आ सकता है। बात करते हैं दोस्तों वृश्चिक लग्न वाले जातकों के बारे में। यदि वृश्चिक लग्न है, आठ नंबर लग्न है, तो दो नंबर यहाँ होगा। देवगुरु बृहस्पति का इस भाव में गोचर स्पष्ट संकेत देता है कि देवगुरु बृहस्पति इस भाव के, कुटुंब भाव के धन स्थान के स्वामी होकर के सप्तम में बैठेंगे, अपने घर से छठे बैठेंगे। तो यहाँ वृश्चिक लग्न वाले जातकों को थोड़ा सा अपने पार्टनर्स के साथ, अपने कारोबार में और अपनी दाम्पत्य जीवन में वैचारिक मतभेद से बचने की कोशिश करनी चाहिए। देवगुरु बृहस्पति का यहाँ बैठा गोचर, यहाँ से लाभ स्थान को देखेंगे, यहाँ से लग्न को देखेंगे, यहाँ से कुंडली के तृतीय भाव, तीसरे भाव को देखेंगे। देवगुरु बृहस्पति यहाँ से आपकी नियमित आमदनी को डेफिनेटली बढ़ाने का काम करेंगे। वृश्चिक लग्न वालों के लिए ये गोचर बहुत महत्वपूर्ण होगा। आपका लाभ स्थान एक्टिव होगा। लग्न आपकी जो पर्सनैलिटी में काफी समय से नेगेटिविटी आपके ऊपर हावी है, जो आपको आलस्य दे रही है, आपको किसी भी काम में आपके देर हो रही है, वो आपकी जो है दिक्कत दूर होने की तरफ जाएगी और आपको अपनी पर्सनैलिटी में एक शानदार ऊर्जा दिखाई देगी। धन कारक बृहस्पति की दृष्टि लग्न पर होने से आपके धन संबंधी विचार सार्थकता की ओर जाएँगे, प्रैक्टिकली धरातल पर उतरने की एक पृष्ठभूमि बनेगी।
यहाँ देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपको निश्चित तौर से एक अच्छे संबंध बनाने की तरफ भी लेकर जाएगी। आप आप मार्केट में, आप अपने समाज में इस तरह के संबंधों को डेवलप करने की तरफ जाएँगे जो आने वाले समय में वृश्चिक लग्न वाले जातकों को डेफिनेटली आर्थिक लाभ देंगे। देवगुरु बृहस्पति जब यहाँ बैठेंगे तो यहाँ देवगुरु की दृष्टि, नवम दृष्टि पड़ती है इस भाव पर। देवगुरु बृहस्पति का इस भाव पर दृष्टि डालना आपके पराक्रम को सार्थक दिशा में लेकर जाएगा। यहाँ देवगुरु का दृष्टि डालना आपके पड़ोसियों के साथ, आपके भाई बहनों के साथ, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स को शानदार करने वाला होगा, संबंधों को मधुर करने वाला होगा। बात करते हैं धनु लग, माफ कीजिएगा दोस्तों, तुला लग्न वाले जातकों के बारे में। यदि यहाँ पर सात नंबर है तो सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक, दो इस भाव में बृहस्पति का गोचर होने जा रहा है। यहाँ देवगुरु बृहस्पति का गोचर निश्चित तौर से आपके, यदि आपका पैतृक संपत्ति को लेकर कोई विवाद चल रहा था तो उसमें विलंब होने की संभावना यह बनती दिखाई देगी। यदि आप किसी भी प्रकार से कोई गूढ़ साधना की तरफ जा रहे थे या आप किसी भी प्रकार से कोई अकल्ट साइंसेस की तरफ आपका ध्यान है, या ये कहा जाए कि ज्योतिष आदि किसी भी हुनर को सीखने की तरफ आप जा रहे थे, तो उसमें आपके रास्ता भटकने की संभावना बनती दिखाई देगी। लेकिन आपको अपने रास्ते को मजबूती से पकड़े रहना है। यहाँ देवगुरु बृहस्पति बैठेंगे तो बारहवें भाव पर, धन स्थान पर और चौथे स्थान पर दृष्टि डालेंगे। यहाँ देवगुरु की दृष्टि, यहाँ देवगुरु का होना, इस भाव पर दृष्टि डालना विदेशी संबंधों से आपको लाभ देता हुआ दिखाई देगा। विदेशी संबंधों से आपको डेफिनेटली अच्छे लाभ होने की उम्मीद होगी। विदेश यात्रा का भी योग बना सकता है तुला लग्न वाले जातकों के लिए। थोड़ा आपको अपने खर्चों पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। तुला लग्न वाले जातकों के अष्टम भाव में देवगुरु बृहस्पति का गोचर, बृहस्पति की दृष्टि धन स्थान पर आपको एक अच्छा धन संचय भी देखने को मिलेगा। यदि आपकी जन्म कुंडली के अंदर धन स्थान पर या धन स्थान के स्वामी पर किसी प्रकार का पाप प्रभाव नहीं है या आपके धन स्थान और धन स्थान का स्वामी कमजोर नहीं है, तो यहाँ बृहस्पति का होना, हालाँकि तुला लग्न के लिए बृहस्पति अकारक ग्रह है, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह दोनों खराब भावों के स्वामी बृहस्पति हैं, लेकिन इसके बावजूद भी बृहस्पति धन से जुड़े हुए हैं। यहाँ बृहस्पति का होना आपको अचानक आपके धन से आपको धन प्राप्ति, अचानक धन प्राप्ति के योग भी करा सकते, बना सकते हैं और आपके धन संचय में वृद्धि करते दिखाई देंगे। आपके कुटुंब में आपका मान सम्मान बढ़ता हुआ दिखाई देगा, आपका ओहदा बढ़ता हुआ दिखाई देगा। दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति की इस भाव से इस भाव पर दृष्टि ये संकेत देती है कि इस दौरान आपको एक नए वाहन का सुख प्राप्त हो सकता है, एक नई प्रॉपर्टी की आपकी डील फाइनल होने की तरफ जा सकती है। आपके सुखों में बढ़ोतरी निश्चित तौर से हो सकती है। आपके सुख संसाधनों में वृद्धि के संकेत हैं। ये तुला लग्न के लिए भी एक लगभग अच्छा गोचर कहा जाएगा। बात करते हैं कन्या लग्न वाले जातकों के बारे में। छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक, दो। देवगुरु बृहस्पति का भाग्य स्थान में गोचर भाग्य को बढ़ाने वाला होगा, क्योंकि कुंडली के इस भाव के कारक ग्रह भी देवगुरु बृहस्पति हैं। भाग्य का सहयोग आपको देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ विलंब जरूर हो सकता है। यहाँ बैठेंगे तो लग्न पर दृष्टि डालेंगे, आपकी लेट लतीफी की आदत को देवगुरु बृहस्पति दूर करने का काम करेंगे। धन संबंधी विचार आपके मस्तिष्क में आएँगे और आपको उन धन संबंधी विचारों का उत्तम लाभ भी यहाँ पर मिलता हुआ दिखाई देगा। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि तीसरे स्थान पर आपके संबंध, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स इतनी शानदार यहाँ पर डेवलप करने की तरफ जाएँगे कि आपको उस स्किल के माध्यम से एक अच्छे आर्थिक लाभ की संभावना बनेगी। वैसे तो कन्या लग्न अपने आप में बुध का लग्न है। यदि कन्या लग्न वाले जातकों की कुंडली में बुध की स्थिति अच्छी होती है तो कन्या लग्न वाले जातकों का स्पीकिंग स्किल जो होता है, उनकी वाणी का प्रभाव अपने आप में अच्छा होता है। लेकिन यदि इस भाव में आपके देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है तो आपके इस भाव के कारकत्वों को बढ़ाने का काम देवगुरु बृहस्पति करते हैं। आपके भाई बहनों के साथ, आपके पड़ोसियों के साथ, आपके मित्रों के साथ संबंध बेहतर होने की तरफ जाएँगे। इस भाव में देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि यहाँ पर भी पड़ती है। यहाँ देवगुरु बृहस्पति का दृष्टि डालना आपकी संतान के साथ आपके प्रेम संबंधों में यदि किसी भी प्रकार की कोई समस्या चल रही है तो वो समस्या आपकी दूर होने की तरफ जाती दिखाई देगी। यहाँ देवगुरु बृहस्पति का होना, यहाँ होना और यहाँ होना, ये तीन स्थान देवगुरु बृहस्पति के भाग्यशाली होने के स्थान होते हैं। जिन लोगों की कुंडली में राशि कोई भी हो, एक अलग बात है। यहाँ यहाँ या यहाँ देवगुरु बृहस्पति होते हैं तो डेफिनेटली जातक को देवगुरु बृहस्पति के उत्तम लाभ देखने को मिलते हैं। बृहस्पति इस स्थान में होंगे, यहाँ दृष्टि डालेंगे तो आपको अचानक धन प्राप्ति के संकेत भी बृहस्पति और आपके इष्ट की कृपा से होने की संभावना बनती है। बात करते हैं दोस्तों सिंह लग्न के बारे में। पाँच नंबर, पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो, केंद्र स्थान दशम भाव में बृहस्पति का गोचर। बृहस्पति इष्ट हैं, सिंह लग्न के इष्ट हैं। पाँच छ सात आठ नौ, बृहस्पति का इष्ट का दशम भाव में गोचर आपको कुछ आपके कार्यक्षेत्र में असहजता निश्चित तौर से देखने को मिल सकती है। आप कुछ असहज हो सकते हैं, लेकिन यदि आप इस असहजता पर काबू पा जाते हैं और थोड़ा अपने आप को संभाल कर रखते हैं तो आपको इस गोचर का आने वाले समय में बहुत शानदार फायदा देखने को मिलेगा। यहाँ बृहस्पति आपके कार्य क्षमताओं के कार्यशैली के कारण आपके धन में इजाफा करेंगे, आपकी प्रॉपर्टीज और वाहनों में इजाफा करेंगे, आपके शत्रुओं में कमी करेंगे, आपके शत्रु आपके दबे रहेंगे, क्योंकि नवम दृष्टि भाग्य की दृष्टि मानी जाती है। बृहस्पति यहाँ बैठेंगे तो आपके कुटुंब में कोई शुभ मंगल काम भी हो सकता है। आपको आपकी गुडविल के माध्यम से एक अच्छा धन लाभ भी यहाँ करा सकते हैं। बृहस्पति आपको एक अच्छे वाहन की प्राप्ति, एक अच्छे प्रॉपर्टी की प्राप्ति भी करा सकते हैं। आपकी माताजी के साथ भी आपके संबंध यदि गड़बड़ चल रहे हैं या माताजी का स्वास्थ्य भी कुछ गड़बड़ है तो वो ठीक होने की तरफ जाएगा। बृहस्पति यदि यहाँ पर दृष्टि डालते हैं तो बृहस्पति किसी भी प्रकार से नौकरी में चली रही अव्यवस्था को या परेशानी को दूर करेंगे। कर्जा भी यदि है तो वो कर्जा भी आपका चुकने की तरफ जाएगा। बात करते हैं कर्क लग्न वाले जातकों के बारे में। चार नंबर लिखा हो यहाँ पर, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो, बृहस्पति यहाँ काम त्रिकोण के तीसरे भाव में देवगुरु बृहस्पति का होना, ये लाभ स्थान में देवगुरु बृहस्पति का होना स्पष्ट संकेत ये देता है कि आपको अपने नियमित दिन, दैनिक आय के प्रति, नियमित लाभ के प्रति जरा भी लापरवाह नहीं होना है। यहाँ आपको थोड़ी सी लापरवाही भी आपके लाभ को रोक सकती है।
यहाँ बैठकर देवगुरु बृहस्पति इन स्थानों पर दृष्टि डालेंगे। यहाँ देवगुरु बृहस्पति का इस भाव पर दृष्टि डालना आपके भाई बहनों की गुडविल को बढ़ाने वाला होगा। आपके पड़ोसियों का सहयोग आपको मिलता दिखाई देगा, आपके भाई बहनों का आपको सहयोग मिलता दिखाई देगा और आपकी कम्युनिकेशन स्किल के माध्यम से आपको मार्केट में गुडविल मिलती दिखाई देगी। देवगुरु बृहस्पति का इस भाव पर दृष्टि डालना आपके प्रेम संबंधों में संतान के साथ आपकी संतान की तरक्की, संतान के संबंधों में सुधार आपको इस भाव से भी एक अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। हालाँकि काफी टाइम से कर्क लग्न वाले जातकों के इस भाव पर राहु और शनि की दृष्टि बनी हुई है। यहाँ वृश्चिक राशि आती है। यहाँ कर्क लग्न वाले जातकों की गुडविल भी पिछले समय में कुछ खराब होती दिखाई दी है, कमिटमेंट पूरे नहीं हुए हैं, तो वो परेशानी भी इस दौरान एक साल के अंदर आपकी दूर होती दिखाई देगी। इस भाव पर देवगुरु बृहस्पति का, का दृष्टि डालना स्पष्ट संकेत देता है कि आप भाग्यशाली हैं, जो आपके कारोबार में देवगुरु बृहस्पति उन्नति कराने जा रहे हैं। आपको आपके कारोबार में भाग्य का सहयोग देखने को मिलेगा। आपके दाम्पत्य जीवन, आपके जीवन साथी की मदद से आप अपने जीवन में कोई ऐसा काम आगे बढ़ा सकते हैं, ऐसा कोई कारोबार आगे बढ़ा सकते हैं जिसकी वजह से आपको आने वाले समय में एक उत्तम लाभ की, आर्थिक लाभ की संभावना बनेगी। बात करते हैं दोस्तों मिथुन लग्न के बारे में। यहाँ यदि तीन नंबर है तो यहाँ दो नंबर होगा। देवगुरु बृहस्पति इस राशि में होंगे तो आपके, आपको अपने विदेशी संबंधों के लिए थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत होगी। यदि आपका कोई लेन देन विदेश में चल रहा है तो आपको उस विदेशी लेन देन से सावधान रहने की जरूरत होगी, प्रॉपर उस लेन देन पर दृष्टि बनाकर रखने की जरूरत होगी। आपके फालतू जो खर्चे हो रहे हैं उन पर नियंत्रण आप कर सकेंगे, ये एक अच्छा मौका है। और यहाँ बृहस्पति का होना आपको एक आध्यात्मिकता की तरफ लेकर जाता है। किसी न किसी प्रकार से आप मेडिटेशन के माध्यम से या किसी एक आध्यात्मिक संस्थान की मदद से आप अपने अंदर परिवर्तन भी लाने का प्रयास कर सकते हैं। मिथुन लग्न वाले जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का बारहवें भाव में गोचर करना एक अच्छा संकेत है। कुंडली के चौथे भाव पर देवगुरु की दृष्टि होना एक अच्छी प्रॉपर्टी और एक अच्छे वाहन की खरीदे जाने के संकेत मिलते हैं।
माता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, माता के साथ संबंधों में सुधार होगा, आपके पारिवारिक सुखों में बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी। हालाँकि हालाँकि इस दौरान तीन नंबर यदि यहाँ है तो यहाँ नौ नंबर होगा, नौ नंबर का स्वामी बारहवें भाव में चला गया है। तो ये भी हो सकता है कि आपको मिथुन लग्न वाले जातकों को अपने दाम्पत्य जीवन में कुछ थोड़ी बहुत परेशानियाँ देखने को मिल सकती हैं। यहाँ का स्वामी अपने घर से छठा बैठा हुआ है, थोड़ी सी परेशानी का सामना आपको यहाँ पर करना पड़ सकता है, लेकिन ऐसी कोई परेशानी नहीं है जिसको आप सुलझा ना सके। देवगुरु बृहस्पति का इस भाव पर दृष्टि डालना आपके लिए एक, यदि ये कहा जाए कि थोड़ा सजग रहने वाला मामला होगा, क्योंकि बृहस्पति की दृष्टि यहाँ थोड़ा सा शत्रुओं को उग्र कर सकती है, बढ़ा सकती है, आपकी परेशानियों को थोड़ा सा बढ़ा सकती है। वजह वजह यह है कि इस भाव पर तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, इस भाव पर राहु और शनि की दृष्टि भी बनी हुई है। तो राहु और शनि की दृष्टि इस भाव पर होना एक अच्छा संकेत है, लेकिन बृहस्पति की दृष्टि उन दोनों ग्रहों की दृष्टि में विरोध अवरोध पैदा करेगी। तो यहाँ पर जो अब तक आपके शत्रु दबे हुए थे तो उनका कुछ बदला हुआ सुर आपको दिखाई दे सकता है। मिथुन लग्न वाले जातकों की कुंडली के अष्टम भाव पे देवगुरु बृहस्पति की पड़ती दृष्टि स्पष्ट संकेत यहाँ पर देती है कि आपको आपकी पैतृक संपत्ति का फायदा या आपका उसमें किसी प्रकार से कोई हिस्सा बनता है तो आपको उसका फायदा शानदार तौर पर हो सकता है। भाग्य आपका सहयोगी होगा और आपको यहाँ से लाभ मिलने के संकेत बनते दिखाई देते हैं। यदि देवगुरु बृहस्पति इस भाव में बैठे हैं और माफ कीजिएगा दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति इस भाव में बैठे हैं और इस भाव पर दृष्टि डालते हैं तो देवगुरु बृहस्पति की कृपा से मिथुन लग्न वाले जातकों को यदि किसी भी प्रकार से आप केमिकल का काम करते हैं, कोई आप पेट्रोलियम पदार्थों का काम करते हैं, किसी भी प्रकार से आप साधनाओं में हैं या गूढ़ विद्याओं में हैं, तो यहाँ बृहस्पति बैठेंगे, यहाँ दृष्टि डालेंगे, आपको इस भाव, इस भाव में जो तरक्की का आपको फायदा देखने को मिलेगा, भाग्य का सहयोग मिलेगा। तो दोस्तों, कुल मिलाकर यदि हम बात करें तो तीन राशियों के लिए तो ये, या ये कहा जाए कि चार राशियों के लिए तो ये बहुत अच्छा गोचर जाने वाला है। जिन चार राशियों में हम कहेंगे वृष राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि और मकर राशि। क्योंकि वृष में बैठेंगे कन्या, वृश्चिक और मकर, तीन भावों पर, तीन राशियों पर दृष्टि डालेंगे। लेकिन देवगुरु बृहस्पति का वर्चस्व बोलता है। यह वर्ष आर्थिक गतिविधियों से भरपूर रहने वाला है। ये तय है कि प्रत्येक राशि को किसी न किसी मात्रा में आर्थिक लाभ देखने को मिलेगा ज़रूर। तो दोस्तों, यदि देवगुरु बृहस्पति से और आपकी कुंडली के अर्थ त्रिकोण से संबंधित ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।